जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपने इस YouTube channel TopperGalaxy पर। तो आज के इस video पे हम लोग बात करेंगे 12th hindi के अंतर्गत आपका काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है जो कि है mahatvpurn gadyansh एवं padyansh। तो आज के इस video पे आपको मैं बताऊंगा gadyansh और padyansh को कैसे आपको हल करना है और कौन-कौन से आपको gadyansh और padyansh को पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपका video जो है पूरा 20 नंबर का होने वाला है, यानी कि आपको पता है कि जो हमारा 12th hindi है इसमें आपका gadyansh 10 नंबर का और इसी प्रकार से आपका padyansh भी 10 नंबर का आता है। तो आज के इस video पे आपको मैं यहाँ पर, अ, वो सभी mahatvpurn gadyansh और padyansh बताऊंगा जो कि अगर आप पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर आपका एक भी, अ, क्वेश्चन नहीं आएगा। लेकिन ये बात ध्यान रहे, जितने क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे उनको तैयार जरूर कर लेना है, ठीक है ना। तो 20 नंबर आप बिल्कुल फिक्स करने वाले हैं इस एक video से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि gadyansh आखिरकार कैसे हल किया जाता है। इसके अंतर्गत आपको पता है कि पूरे 5, अ, क्वेश्चन आते हैं, एक, अ, जो है gadyansh से, चाहे padyansh की बात करें, और एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, ठीक है ना। यानी एक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का रहता है जिसमें से आपको 5 क्वेश्चन रहते हैं, टोटल आपका 10 नंबर का एक पैसेज रहता है। तो चलिए यहाँ पर कौन-कौन से पढ़ने हैं और कैसे solve करना है वो सब कुछ हम लोग इस video में पूरा जानने वाले हैं। तो पहला जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस बार वो आपका यहाँ पर है, देख सकते हैं, इसको पढ़िए और फिर मैं आपको इसको solve कराता हूँ कैसे इसको करना है। तो यहाँ पर दिया गया है कि मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य, अब देखिए इसको पहचानने का बहुत ही आसान तरीका है, क्योंकि हिंदी में अगर बात करें तो यहाँ पर जो, अ, कुछ गिने चुने ही, अ, पैसेज हैं जो कि मतलब बार-बार आते हैं, ठीक है ना। जैसे कि आपके सामने ये है तो ये काफ़ी ज़्यादा रिपीट होता है। तो मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है। पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो, अ, राष्ट्र की कल्पना असंभव है, और पृथ्वी और जन दोनों स-, के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। नेक्स्ट देखें तो यहाँ पर अंडरलाइन है इसके अन-, अ, नीचे, और अंडरलाइन का आपको देखिए कहा जाता है कि जो रेखांकित अंश है उसकी व्याख्या करने के लिए आता है। तो यहाँ पर है कि जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है, पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी पुत्र है। तो ऐसे करके ये दिया गया है। अब इसके क्वेश्चन कैसे बनेंगे, कैसे solve करना है वो चलिए हम लोग जानते हैं। देखिए इसके क्वेश्चन सबसे पहले यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो आपका ये है कि एक क्वेश्चन तो ये फिक्स रहता है, चाहे कोई भी आपका gadyansh आए चाहे padyansh आए, वो रहता है कि पाठ का नाम यानी कि शीर्षक और लेखक का नाम। जैसे कि padyansh होगा तो उसमें कवि का नाम पूछेगा और gadyansh है तो लेखक का नाम, है ना। तो इस प्रकार से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको देखिए पहचान भी गए होंगे कि यहाँ पर आपका राष्ट्र शब्द देखिए कई बार आया है। तो ये आपका राष्ट्र का स्वरूप चैप्टर से है जो कि पता है आपको डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल जी का है। तो इसका आंसर आप दे देंगे कि प्रस्तुत gadyansh के पाठ का शीर्षक राष्ट्र का स्वरूप है। अब आप क्या करेंगे, वहां पर जैसे, अ, आप कॉपी पर लिखेंगे, ठीक है ना, कॉपी पर, तो कॉपी में लिखते समय आपको जो ये, अ, शीर्षक है पाठ का नाम, ठीक है, इसको ब्लैक पेन से कर देंगे ताकि ये अलग दिखे, यूनिक दिखेगा। और इसके लेखक जो हैं वो, अ, वासुदेव शरण अग्रवाल जी, तो इसको भी आप ब्लैक पेन से लिख सकते हैं या अंडरलाइन नीचे से कर देंगे तो भी सही रहेगा। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का इस प्रकार से आंसर है। अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें बनता है, राष्ट्र की कल्पना कब असंभव है, बताइए। तो यहाँ पर है, अब इसी पैसेज में देखेंगे कहा गया है कि पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। तो इसी का आंसर हो जाएगा कि यदि पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। इस प्रकार से यहाँ पर आप इसको दे देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, इतना ही लिखना है, ज़्यादा नहीं कि दो नंबर में है तो आप कोई पूरा पैसेज उतारने लग जाए, पूरा नहीं, शॉर्ट में लिखना है, पूरा एग्जैक्ट आंसर देना है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी और जन दोनों मिलकर क्या करते हैं, तो यहाँ पर अगर देखें तो इसमें कहा गया कि पृथ्वी और जन दोनों मिलकर के सम्मिलन से राष्ट्र का स्वरूप संपादित होता है। ये कह दें कि दोनों मिलकर राष्ट्र का स्वरूप निर्माण करते हैं, राष्ट्र का स्वरूप का। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा आपका कि पृथ्वी और जन दोनों मिल दोनों मिलकर राष्ट्र का स्वरूप संपादित करते हैं। ऐसे आपका यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए नंबर फोर, और ऐसे ही क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको जितनी शब्दों में बता रहा हूँ इसी प्रकार से लिख के आना है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है, तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर तो इसमें बताया गया है कि जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। मतलब अगर व्यक्ति नहीं होगा तो पृथ्वी का अस्तित्व भी नहीं रहेगा। तो यहाँ पर है कि पृथ्वी मनुष्य यानी कि जन, ठीक है ना, जन मतलब मनुष्य, तो ब्रैकेट में ऐसा भी कर सकते हैं। तो पृथ्वी मनुष्य के कारण मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अब यहाँ पर आप लोग सबसे ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, क्या करते हैं, काफ़ी सारे बच्चे बोलते हैं कि जो गद्यांश होता है, ठीक है ना, इसका जो रेखांकित अंश की व्याख्या है वो कैसे करें, क्योंकि काफ़ी सारे लोग करेंगे कि भैया ये तो हिंदी है, इसका कैसे ही करके यहाँ पर पूरा उतार के चले आते हैं। लेकिन इसमें क्या चीज़ करना है आपको, थोड़ा बहुत जैसे मीनिंग हो गई उनको बदल दें। जैसे यहाँ पर जन है, इसको आप मनुष्य कर सकते हैं, पृथ्वी हो गया इसको धरती कर, कर सकते हैं, ठीक है ना। ऐसे वर्डों को आप बदल देंगे और अपनी भाषा में कन्वर्ट करके लिख देंगे। जैसे यहाँ पर एक जन के कारण पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है और पृथ्वी माता है, जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र है। इसको हम लोग क्या करेंगे, अपनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करके अपने मन से लिखेंगे कि जिस प्रकार माता हमें जन्म देती है, पालन पोषण करती है, उसी प्रकार पृथ्वी हमें अन्न देती है और इसकी धूल में हम खेलकर बड़े होते हैं, इसकी हवा में सांस लेते हैं, ऐसे करके पूरा मतलब बना देना है ना। पृथ्वी भी एक माता के समान है और मनुष्य सच्चे अर्थों में पृथ्वी के पुत्र है। तो ये देख सकते हैं पूरा एकदम आसान सा बन गया। और ऐसे ही आप लोग अगर पाँच के पाँच क्वेश्चन करेंगे तो पूरा दस में आपको दस नंबर मिलने वाला है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर आपको गद्यांश तो पता चल गया। अब आपका बात आता है यहाँ पर कि कौन कौन से गद्यांश आपके लिए इंपॉर्टेंट है और इस बार आपको कौन कौन से पढ़ के जाना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको एक तो ये पहला पढ़ लेना जो मैं जो मैंने आपको अभी बता दिया। दूसरा आपको तैयार करना है यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर गद्यांश, Ashok का वृक्ष जितना भी मनोहर हो, जितना भी रहस्यमय हो, जितना भी अलंकारमय हो, परंतु वह उस विशाल सामंत सभ्यता की परिष्कृत रुचि का ही प्रतीक है जो साधारण प्रजा के परिश्रमों पर पली थी और उसके रक्त में खेलकर संसार कणों में खो, खोकर या खाकर कहें तो बड़ी हुई और लाखों करोड़ों की अपेक्षा से जो समृद्ध हुई। तो ये दूसरा काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट तीसरा आपके सामने है, इसमें देख सकते हैं भारतीय स्वयं भाषा स्वयं संस्कृति का एक अटूट अंग है। संस्कृति, अब ये जो तीन मैंने बताया ना, ये मतलब ऐसा कोई वर्ष नहीं है जो कि आपके कहीं ना कहीं अथवा में हमेशा आते हैं। आपको पता है कि जो gadyansh padyansh आते हैं इसमें दो रहते हैं, एक अथवा में रहता है। तो अथवा में इन तीन में से एक आपका पूरा एकदम सौ परसेंट गारंटी कि आपका आएगा ही आएगा। तो इसको कर लीजिएगा, भाषा स्वयं संस्कृति का अटूट अंग है, इसको ढूंढ कर आपको कर लेना है, ठीक है ना। तो ये आपके तीन है जो कि पूरा एकदम अच्छे से आपको तैयार करके जाना है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपको padyansh को कैसे solve करना है, ये भी आपका दस नंबर का टॉपिक है, क्योंकि मैंने बताया था आपको अभी कि हम लोग बीस नंबर पूरा एकदम पक्का कर लेंगे, ठीक है ना। तो ये बीस नंबर नंबर अगर आपको पूरा पक्का करना है तो आपको इन दोनों को जो है अच्छे से करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए, इसमें आपके सामने एक padyansh दिया गया है। देखिए इसमें कह रहा है कि नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधकुला अंग खिला हो जीव बिजली का फूल मेघबन बीच गुलाबी रंग, ऐसे करके पूरा ये दिया गया है। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक ना, मतलब रिपीटेड पैसेज है ये। तो इसको आपको पूरा solve करना है। कैसे करना है, देखिए क्वेश्चन इसके कैसे बनेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ, और कैसे लिखना है ये भी आपको बताऊंगा। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन है इसका बनेगा। पहला तो क्वेश्चन आप में इसमें जो है हर एक पैसेज में फिक्स हो जा होता है कि जैसे टेंथ लेवल तक में आपका संदर्भ व्याख्या करने के लिए आता था, संदर्भ लिखने के लिए आता था, वैसे ही अब यहाँ पर आपका पाठ का शीर्षक और कवि का नाम पूछ लेता है। जैसे यहाँ पर आपका padyansh है तो कवि का नाम हो गया, और अगर gadyansh होता तो लेखक का नाम हो जाता है ना, लेखक कवि में अंतर तो आप जानते हैं। तो यहाँ से आप देखिए ये कहाँ से लिया गया है, पहचाने गए, पहचान भी गए होंगे इसको। ये कहाँ से है, shradha Manu chapter से है, ठीक है। तो जयशंकर प्रसाद जी का है shradha Manu, तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि प्रस्तुत पाठ का शीर्षक shradha Manu और इसके रचयिता जयशंकर प्रसाद हैं, है ना। ये आपका फर्स्ट इसका इस प्रकार से आंसर आप दे देंगे। अगली बात करें यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बनेगा इसके इसी से कि बिजली के फूल से क्या तात्पर्य है, बताइए बिजली के फूल से क्या तात्पर्य है। तो यहाँ पर लिख देंगे कि बिजली के फूल का तात्पर्य श्रद्धा का आकर्षक गौर वर्ण से युक्त सुंदर शरीर से। यहाँ पर आया है ना कि नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग खिला हो जीव बिजली का फूल। तो इस वर्ड का आपको बताना है कि इसका अर्थ क्या है, तात्पर्य क्या है। तो यहाँ पर एक जो है कुल मिलाकर सुंदरता का वर्णन है। तो इसमें क्या कर देंगे कि बिजली के फूल का तात्पर्य है कि जो श्रद्धा है उसका आकर्षक गौर वर्ण युक्त सुंदर शरीर से है। अब व्याख्या की बात करें, कह रहा है कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर इसकी व्याख्या एक लाइन है, देखिए एक लाइन में अंडरलाइन है और इसी की व्याख्या करनी है। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि इसमें एक लाइन का हम व्याख्या कितना करें। तो यहाँ पर देखिए एक लाइन की व्याख्या करने के लिए आपको ऊपर की चारों लाइन का सहारा लेना पड़ेगा, समझ रहे ना। यहाँ पर जो बताया गया है जब इसमें आप पूरा समझ पाएंगे तभी इसकी व्याख्या कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर व्याख्या में लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्ति में यानी कि दी गई पंक्ति में श्रद्धा अपने शरीर का पर पीले रंग का मेष चर्म धारण किए हुए हैं और उनकी वेशभूषा में से कहीं कहीं से कोमल अंग दिखाई दे रहे हैं और उन्हें देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मानो नीले बादलों के वन में गुलाबी रंग का सुंदर बिजली का फूल खिला। आप देखिए यहाँ पर बिजली का फूल ये सब वर्ड आ गए ना, लेकिन अगर देखें तो यहाँ पर अंडरलाइन नहीं है। तो मैंने कहा ना कि आपको एक लाइन का जो है व्याख्या करने के लिए ऊपर की सभी लाइन का सहारा लेना पड़ेगा और यही तरीका होता है अच्छे नंबर लाने का, ठीक है ना। तो इस तरीके को आप जरूर फॉलो करिएगा। अब बात करते हैं इसमें से कौन कौन से देखिए padyansh आपको जो है तैयार करके जाना। जैसे तीन हमने gadyansh की बात कर लिया, अब यहाँ पर आपको padyansh में देखिए पहला तो आपके सामने यहाँ पर है ए, मेरे प्यारे नौ जलद से कंद से नेत्र वाले, जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा, मैं रो रो के प्रिय विरह में बावली हो रही हूँ, जाके मेरी ए, सब दुख का यह कथा श्याम को तू सुना दे। तो ये पहला जो है पवन दूती का चैप्टर से है, जो कि काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है इस बार। तो इनको आपको जितने भी बता रहा हूँ बिल्कुल आज के आज तैयार कर सकते हो और आप इस video को देखकर भी तैयार कर सकते हो, क्योंकि ईजी है, बहुत ही आसान होता है हिंदी में इनको करना। तो इनको आप यहाँ से भी इस नंबर अपना हिंदी का पूरा फिक्स कर सकते हैं, तो इसको कर लीजिएगा। बाकी इसका देखिए क्वेश्चन आंसर कैसे आएगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इससे पहला क्वेश्चन जो बनता है हमेशा वो बन सकता है कि राधा किसके द्वारा कृष्ण को संदेशा भिजवाती हैं या संदेश भिजवाती हैं। तो यहाँ पर आपको पता है कि पवन दूती का चैप्टर है, तो पवन यानी कि वायु को जो है दूतिका यानी दूत बनाकर संदेशा भिजवाती हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे कि राधा पवन को दूतिका बनाकर उसके द्वारा कृष्ण को संदेशा भिजवाती हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही आसान है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि कृष्ण का सौंदर्य कैसा है, उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पर अगर देखें तो भगवान कृष्ण का सौंदर्य कैसा था, तो यहाँ पर बताया गया है कि वायु से जो है राधिका कहती हैं कि मेरे प्यारे नौ जलद से कंज से नेत्र वाले, तो कैसे होंगे वो? तो यहाँ पर देखेंगे तो वो कहीं उन्होंने कहा था वायु से कि भगवान श्री कृष्ण नवीन मेघ जैसी शोभा वाले और कमल जैसी नेत्रों वाले होंगे। तो उनकी यहाँ पर सुंदरता का वर्णन यही है कि भगवान श्री कृष्ण नवीन मेघ जैसी, नवीन मेघ मतलब जो नए नए बादल आते हैं, ठीक है, तो नवीन मेघ जैसी शोभा वाले और कमल जैसे नेत्रों वाले होंगे। अगला देखिए यहाँ पर है कि राधा की मनोदशा का वर्णन करिए, मतलब कि जो राधा हैं उनकी मनोदशा कैसी थी, उनके अंतरात्मा। तो यहाँ पर अगर देखें तो वो बहुत दुखी थी। तो यहाँ पर इसका जो व्याख्या आप कर देंगे तो आप लिख सकते हैं कि राधा पवन से कहती हैं कि मैं श्री कृष्ण के वियोग में यानी कि दुख में रो रो के पागल हो गई हूँ और मेरी विरह दशा तो उन्हें सुना दे, ऐसा आपको मतलब लिख देना, ठीक है, अच्छे तरीके से। बाकी इनको देखिए हिंदी के हैं तो इनको आप बना भी सकते हैं, काफ़ी ईजी क्वेश्चन आते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन जो कि मैंने बताया कि फिक्स होता है, जैसे कि यहाँ पर पूछ रहा है कि प्रस्तुत padyansh का शीर्षक और कवि का नाम बताइए। तो शीर्षक आपको पता है पवन दूती का है, नहीं पाठ का नाम है ना, और कवि कौन है तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध है। तो इस प्रकार से आप इसको बता सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या करिए, अंडरलाइन पोर्शन की व्याख्या करना है। अंडरलाइन यहाँ पर कौन सा है, ऊपर की दो लाइन है यहाँ पर, देख सकते हैं कहा गया कि मेरे प्यारे नौ जल से कन से नेत्र वाले जाके आए न मधुबन से और न भेजा संदेशा। यानी कि राधिका कह रही हैं कि मेरे जो श्री कृष्ण हैं जो कि उनकी शोभा कैसे होंगे देखने में, तो वो नवीन मेघ जैसी और कमल जैसे नेत्रों वाले होंगे और वो जब से मधुबन गए हैं वहाँ से कोई संदेशा नहीं भिजवाया। तो इसका देखिए व्याख्या कर देंगे कि राधा पवन से कहती है कि भगवान श्री कृष्ण मथुरा जाकर वापस नहीं आए और वहां से ना ही उन्होंने कोई संदेशा भिजवाया और उनको मतलब आ, तुम जाकर ये संदेशा सुना देना, तो उनको परिचय देती हैं कि वो कैसे दिखते होंगे, ठीक है ना। तो ये इसका जो है व्याख्या आप इसमें कर सकते हैं आसानी से। तो ये फर्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक मैंने और आपको बता दिया। इसके बाद सेकंड आपको जो padyansh में तैयार करना है वो आपका यहाँ पर होने वाला है, कहते आते थे यही अभी नरदेही, माता न कुमाता पुत्र कुपुत्र भले ही, अब कहे यही सब हाय विरुद्ध विधाता, है पुत्र पुत्र ही रहे कुमाता माता। बस मैंने इसका बाह्य गात्र ही देखा, दृढ़ हृदय न देखा मृदुल गात्र ही देखा। इसमें देखेंगे तो बहुत ही आसान सा है, कैकेयी अनुताप चैप्टर से है, मैथिली शरण गुप्त जी का जो चैप्टर है, और आप इसमें समझ सकते हैं कैकेयी स्वयं को धिक्कारते हुए कहती हैं कि कहते आते थे यही अभी नरदेही, मतलब अभी तक लोग यही कहते आते थे कि माता न कुमाता, यानी कि माता कुमाता नहीं हो सकती, पुत्र भले ही कुपुत्र हो जाए। लेकिन अब क्या कहेंगे, अब कहें सभी यह हाय विरुद्ध विधाता, अब सभी यही कहेंगे कि ये बिल्कुल विरुद्ध हो गया है, पुत्र पुत्री, मतलब भगवान श्री राम जो है अभी वैसे ही आचरण कर रहे हैं, लेकिन रहे कुमाता माता, यानी कि कैकेयी स्वयं को कहती हैं कि माता कुमाता हो गई। तो अब इसके बाद यहाँ पर है बस मैंने इसका बाह्य गात्र ही देखा, यानी कि वो स्वयं को धिक्कारते हुए कहती हैं कि भगवान राम का मैंने बाह बाहरी वही देखा, विचार ही देखा, या कहें तो बाहरी विचार करके जो है मैंने देखा, और उसका जो कहा गया कि दृढ़ हृदय न देखा, यानी कि अंदर से मैंने नहीं देखा, मृदुल गात्र ही देखा। तो इस प्रकार से वो स्वयं को धिक्कार रही हैं। तो इसको पूरा कर लेना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है। इसके बाद नंबर थ्री आपके लिए जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर होने वाला है वो ये है कि गिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, नील घन सावक से सुकुमार सुधा भरने को विधु के पास, और मुख पर वह मृद मुस्कान रखती किसलय पर ले विश्राम, अरुण की एक किरण अलमान। तो ये तीन जो कि मैंने बता दिए, और जिसमें से कि तीसरा आपका यहाँ पर shradha Manu chapter से ये भी है, और एक आपको मैंने बताया shradha Manu chapter से ये। तो यहाँ पर देख सकते हैं shradha Manu chapter के आपके दो हो गए, और आपका एक पवनदूतिका से और एक आपका कई कई अनुताप से। अगर ये आप चार इसमें से कर लेते हैं तो आपका पूरा दस नंबर यहां से फिक्स हो जाएगा। और इसके अलावा padyansh जो है यहां से खत्म है, gadyansh में भी मैंने आपको पूरा बता ही दिया है। तो आज के इस video में आप पूरा यहां से बीस नंबर आपका फिक्स हो गया है। अगर इस video में बताए गए सारी चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो पूरा एकदम आपका यहां पर इससे बाहर तो आपका हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा। तो अगर video पसंद आए तो video को लाइक आपको जरूर कर देना है, और चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि अब आपसे एक भी video किसी भी टॉपिक की मिस ना हो, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट video नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।